फिल्म इंडस्ट्री में बेहद कम उम्र में अपनी खुपसूर्ती और जानदार अभने के दम पर लोगों के दिलों में जगा बनाने वाली 90 के दसकी मशुहूर अभनेत्री दिब्या भारती एक भारतिय फिल्म अभनेत्री थी उन्होंने मुख रूप से बाली बुड में काम किया था दिब्या अपने समय की सबसे इवाभनेत्री थी क्योंकि उन्होंने बालीबुट फिल्म इंडस्ट्री में बेहद कम उम्र में अपना करियर बनाया था दिब्या ने अपने करियर की शुरुआत तमिल और तेलगु फिल्मों से की थी दोस्तों दिब्या भारती का जन्म 25 फरौरी 1974 को मुंबई महाराष्ट में हुआ था परकास भारती की दूसरी पतनी थी दिब्या की शुरुआती सिक्षा मानेग जी कापार हाई इसकोल में हुई दिब्या शुरू से ही पढ़ाई में एक मध्यम अस्थर की विद्यारती थी अगर हम उनके फिल्मी करियर की बात करें तो दिब्या भारती हिंदी फिल्मों की एक मसुहूर अभनेत्री थी जिनकी अभिनाए बिविद्धा से उन्हें अपनी पीड़ी के सबसे खुपसूरतिवा अभिनेत्री होने का गवरो मिला है 90 के दसक में अपने करियर की शुरुआत करने वाली दिब्या ने कई साफल फिल्मों में अभने किया है महाज 14 साल की उम्र में विद्या ने अपना माडलिング करियर शुरू कर दिया था जिसके बाद 1990 में 16 साल की उम्र में दिब्या ने अपनी पहली फिल्म बोबिली राजा से डेब्बू किया ये फिल्म तेलगु फिल्म थी साल 1992 में रिलीज हुई फिल्म विश्वात्मा से दिव्या को अपार सफलता मिली जिसके बाद उनका नाम बालीबुट इंडस्ट्री की जानी मानी अभनेत्रियों में शुमार हो गया बाद में उन्होंने कई सफल फिल्मों में काम किया जैसे शोला और शबनम, बलवान, दिल आशना है, गीत, दीवाना, आद, दोस्तों अगर हम उनके बैबाहिक जीवन पर नजर डालें तो दिव्या ने दस मई वर नई सुबा ने बेको फिल्म निर्माता और निर्देशक साजिन नाडियावाला से शादी की, दिव्या भारती ने साजिस से शादी करने के लिए इ इसलाम धर्म कबूल करने के बाद ही उन्होंने अपना नाम सना रखा था, कहा ये भी जाता है कि दिव्या की इस शादी से उनके पिता नाराज थे, उनहीं चाहिते थे कि उनकी बेटी साजिस से शादी करे, नतीजन दिव्या भारती और साजिन नाडियावाला ने दिव्या भारती ने दुनिया को अलविदा कहा, उस वक्त उनकी उम्र महाज 19 साल थी, जिन्दगी के इन सालों में दिव्या ने बचपन देखा, फिल्मों की दुनिया देखी, पांच अप्रेल 1993 को भारती ने अपने घर की पांच फलोर की बालकनी से गिर गई, जिसके बा भूत आत्मा थी या दुरघटना ये अब तक एक रहस है, दोस्तों इस दिव्या भारती की मौस से फिल्म इंडस्ट्री में एक तरह से मातम सच्छा गया, चारों लोग संसनी फैली हुई थी, दोस्तों उनकी कमी इस फिल्म इंडस्ट्री में कभी नहीं पूरी होगी, दो वहारे इस वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि अगले आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे दोस्तों मैं इसी तरह की वीडियो अपने यूट्यूब चेनल पर सेयर करता रहता हूं तो आप सबसे पहले सब्सक्राइब बटन को दबा कर और आइकोन को दबाना न भूलें बहुत बहुत धन्यवाद